दोस्तो आज के इस वीडियो में कबूतर के सुभ संकेत के बारे में मैं आपको बताऊंगा जिसे आप जान लोगे तो जीवन में कभी भी किसी प्रकार का कस्ट आपको नहीं होगा कबूतर के बारे में कई सारी मानेतायें भी है वहीं इस दोरान लोगों के मन में कई सारे बाते भी आती है एतिहासिक रूप से देखा जाए तो कबुतर एक ऐसा पंच्छी है जो मनुस्तिक की तरह हजारों साल पहले भी दुनिया में मौजूद थे कबुतरों को दाना खिलाना बहुत ही लोगों को अच्छा लगता है और कई बार आप देख पाए होंगे कि कबुतरों को दाना खिलाते हुए लोगों को लेकिन इसकी बीट से भी लोग उतने ही परिसान रहते हैं सास्त्रों में बताया गया है कि आपके घर में कुछ चीजे रखी गई है तो वो आपके यहां धन के आगमन में रुकावड बनती है तथा आपके खर्च बढ़ाती है इसलिए आप चाहते हैं कि आपके यहां भी धन का आगमन हो तो आप अपने घर में इन चीजों को तुरंत खटा दे मैं आज भी बताने वाला हूँ किन चीजों को आराम करने के लिए आतिहासिक इमारते और उचे स्मरक बहुत उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद होता है कबूतरों को इसमें कोई शक नहीं है कि कबूतर एक सांत और सीधे स्वभाव का पक्षी होता है जी हाँ गाईज कबूतर का का काम केबल आसमान में उड़ना है हलाकि अगर ये कभी आसांत हो भी जाए तो किसी को ज़्यादा नुक्सान नहीं पहुंचाता है बता दें आपको कि कबूतरों को दाना खिलाना लोगों को बहुत ही अच्छा लगता है मगर कुछ लोग कबूतरों की वज़ा से काफी परिसान भी रहते हैं और वो बज़ा है उसकी बीट जिससे लोग परिसान भी रहते हैं वैसे तो कबूतर को सांती का प्रतिक माना गय है सात ही कभूतर के बार या ऑशुभ होता है कि कभूतर का घर में आना या अशुभ होता है क्योंकि एक सास्तों के निसार कभूतरों को लेकर कई सारी माननताएं भी है जिन Welsh कैप बारे में आज हम आपको बताएंगे आपको यह बता दे कि अगर कभूतर आपके घर में कहीं भी घोसला बना ले तो समझ लीजिए कि आपके घर में सुख समृध्धी आने वाली है इसका मतलब यह है कि आपके जीवन में तरक्की का आगमन होने वाला है इसके अलावा यह भी बता जाता है कि कभूतर का घर में आना काफी सुभ भी माना जाता है कहा जाता है कि कभूतर का आना आपके घर में सुख सांती आने का संकेत है बता दे आपको कि इसका मतलब यह भी है कि आपको काफी समय से बड़ी सफलता मिलने वाली है हलाकि कुछ लोग इसे बुरा समझते हैं मगर हम आपको जानकारी के लिए बता देते हैं कि यह एक अच्छा संकेत है हलाकि आपको यह भी बता दे कि सास्त्रों में यह भी कहा गया है कि घर में या उसके आसपास अगर कबुतर का गोसला बना हुआ है तो बिना देरी करें उसे घर से दूर छोड़ाएं क्योंकि उसके होने से आर्थिक तंगी के साथ घर की अरस्तिरता भी आती है जो दिस सास्त्रे में इस बारे में साफ साब बताया गया है कि कबुतर मा लक्षमी के भक्त होते हैं घर में कबूतरों का वास होने से लक्षिमी की विर्धी होती है और सुपसांती में भी विर्धी होती है इसलिए कहा गया है कि कबूतरों को दाना डालने से बहुत ही फाइदा होता है और साथ में अगर घर में अगर आपके घर में कबूतर आगर आता है तो यह साफ संकेत है क आपके घर में मा लक्षिमी का प्रस्त, मतलब आगमन हो चुका